नमस्ते दोस्तों मैं सोनिया गोयल यूट्यूब पर जैपूर दापिंग सिटी चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ गाजर हमारी त्वच्चा के लिए एक गुणकारी औशदी है आज मैं आपको आपके संदरे को निखारने के लिए गाजर के कुछ उप्योग बताऊंगी आप ये व्यूट्य टिप्स मेरी वेबसाइट जैपूरदापिंग सिटी डॉट कॉम से प्रिंट भी कर सकते हैं गाजर की मदद से हमें एक बहुत ही अच्छा मॉइस्टराइजिंग फेशल मास्क बना सकते हैं यह सर्दियों में आपके चेहरे को मॉइस्टराइज भी रखेगा और आपकी त्वचा पर निखार भी लाएगा इसके लिए हमें चाहिए चार छोटे चम्मच कद्दुकस की हुई गाजर, दो छोटे चम्मच मलाई, दो छोटे चम्मच शेहर और एक छोटा चम्मच जैतुन का तेल एक ग्राइंडर में कद्दुकस की हुई गाजर डालकर इसका पेस्ट बना लीजिए अब एक प्याले में सभी सामगरी अच्छी तरह से मिला लीजिए यह देखें तयार है एक मेजिकल फेश मास, अपने चेहरे को सबसे पहले किसी अच्छे क्लिंजर से साफ पर लीजिए, अब गाजर से बना फेश मास अपने चेहरे पर अच्छी तरह से लगा लीजिए और इसे 15 मिनट लगा रहने दीजिए प agree 12 मिनिट बाद इसे हलके गुन-गुने पानी से धो लीजिए। रोजाना दिन में एक बार गाजर से बना ये फेस मास्क इस्तेमाल करने से कुछी दिनों में आपके चेहरे पर चमक दिखने लगेगी, आप जवान दिखने लगेगी और आपकी तवचा कोमल और मुलाइम हो जाएगी गाजर एंटी एजिंग ब्यूटी टिप्स के लिए बहुत ही इस्तेमाल की जाती है आईए आज मैं आपको बताती हूँ गाजर से बनने वाला एक बहुत ही बढ़िया एंटी एजिंग फेस मास्क दो चम्मच गाजर का रस, दो चम्मच निम्भू का रस और दो चम्मच छाच, दो चम्मच बेसन में मिला लीजिए यह फेस मास्क अपने चहरे पर लगाईए, 15 मिनट पिसे लगा रहने दीजिए, बाद में इसे हलके गुन-गुने पानी से दो लीजिए गाजर में मौझूद विभिन पोशक तत्व हमारी बढ़ती हुम्र के साथ धीली पढ़ती स्वचा को कसावट देते हैं इसलिए इस फेस मास्क का इस्तमाल एक दिन छोड़कर एक दिन करने से आप जवान दिखने लगें गाजर से आप एक बहुत ही बढ़िया होममेट स्क्रब भी बना सकते हैं इसके लिए एक प्याले में कद्दू कस की हुई गाजर चीनी और मिल्क पाउडर बराबर मात्रा में मिलाईए इस स्क्रब को अपने चेहरे पर रगड़ कर लगाईए और 15 मिनट इसे लगा रहने दीजिए बाद में इसे हलके हातों से मलते हुए गुनगुने पानी से धो लीजिए हफदे में एक बार इसे इस्तेमाल करें यह आपके चेहरे से डज्सकिन को निकालकर आपके चेहरे को ताजकी से भर देगा और आपका चहरा पूरे हफते खिला खिला दिखेगा हर सोंबार मेरी नई ब्यूटी टिप्स देखते रहने के लिए मुझे यूट्यूब पर जैपुर्दा पिंग सिटी चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए झाल